Welcome back to my channel. मैं हूँ Bharti और वीडियो की शुरुआत करते हैं सुंदर से खूबसूरत से मौसम के साथ। और चारों तरफ बादल छाए हुए हैं, तो क्यों ना आज इस मौसम का फ़ायदा उठाया जाए। और बहुत अच्छा मौसम है और बहुत सही मौसम है ये अपनी जो प्लांट्स को ग्रो करने के लिए। तो आज मैं ग्रो करूँगी कुछ कटिंग्स। मेरे सामने है एक कंटेनर जिसमें मैंने मिट्टी और जो रेत होती है उसको मिक्स कर लिया है और ये जो कुछ कटिंग्स हैं मैं ग्रो करूँगी आज। और सबसे पहले है ये एक बेल होती है जिसे पर्दा बेल बोलते हैं और ये हैंगिंग टाइप होती है, बहुत ही अच्छी लगती है। कर्टेन टाइप ये पूरा जो भी आपकी वॉल है उसको कवर कर लेती है। तो इसकी मैंने चार स्टिक्स कर ली हैं। तो बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। मैंने पहले भी इसको ग्रो किया है अपने बहुत सारे पॉट्स में। तो ये और कुछ कटिंग्स हैं, बहुत ही इजी टू ग्रो सारी कटिंग्स हैं ये और बहुत ही हार्डी हैं, परमानेंट प्लांट हैं ये सब। तो इसको बस आपने जो है इसके नोट्स एरिया के साथ मिट्टी में इसको दबा देना है अच्छे से। और इसके बाद मेरे पास है एक प्लूम प्लूमेरिया का प्लांट जिसे नाग चंपा भी बोलते हैं। तो इसकी cutting जो है मैं फ़र्स्ट टाइम ग्रो करने जा रही हूँ और इसको जो है नर्सरी से मैं फ़र्स्ट टाइम ही लाई हूँ अपने गार्डन में। तो इसको भी मिट्टी में नोड एरिया के साथ दबा देना है और इसके जो कुछ ऊपर से लीव्स हैं इसको मैं हटा देती हूँ और इन सबको जो है अच्छे से मिट्टी में दबा देना है। और ख़ास ख्याल ये रखना है आपकी मिट्टी जो है एक तो सॉफ्ट होनी चाहिए और दूसरी जो है उसमें कोई भी एयर पासिंग नहीं होनी चाहिए जिससे कि हमारी जो cutting ख़राब हो जाए। और ये ट्रम्पेट वाइन है और ये मेरे पास मोगरा की दो कटिंग्स हैं, इसको भी मैं फ़र्स्ट टाइम ग्रो कर रही हूँ। और ये दो वैरायटी जो है मैंने कोलियस की ली है। कोलियस जो है बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, इसको आप कभी भी किसी भी मौसम में ग्रो कर सकते हो। तो इसको भी मैं एज इट इज़ यहाँ पे लगा दूँगी। तो इसके लीव्स जो है मैंने नीचे से हटा दिए हैं। और ये है मैक्सिकन पिटूनिया, ये पिंक कलर के, बेबी पिंक कलर के इस पे फ्लावर आते हैं। तो इसको भी मैंने अपने गार्डन में पहले ग्रो किया हुआ है और इजीली ग्रो हो गया था। और ये ब्लू आईवी प्लांट है, ये एक बुशी टाइप का प्लांट है, तो इसको भी मैं फ़र्स्ट टाइम ग्रो कर रही हूँ। तो इसकी मैं दो cutting लगा रही हूँ। तो आप भी जो है ऐसे बहुत सारी cutting जो है तैयार करके अपनी जो है प्लांट्स को और भी अपने गार्डन को बढ़ा सकते हो। तो इसमें वाटरिंग कर देते हैं और आपने इसको जो है शेडेड एरिया में रखना है। तो ज़्यादा डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है और बारिश का जो पानी है इसको खूब मिलता रहे। और ये जो है चांदनी का प्लांट, ये मैंने दो कटिंग्स इसकी लगाई थी और ये जेड प्लांट है, इसकी भी मैंने कटिंग लगाई थी, इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया था और ये बहुत अच्छा चल रहा है। और उसके बाद है ये कोलियस और फाइकस और ये एक और प्लांट है, इसको मैंने कुछ दिन पहले ग्रो किया और ये है वाइट चंपा जिसकी अभी ग्रोथ जो है स्टार्ट हो चुकी है। और ये जो कनेर के प्लांट्स हैं, ये मैंने सारे जो है कटिंग से ग्रो किए थे, मैंने कोई भी नर्सरी से परचेज़ नहीं किया था। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना। Bye bye, take care.